नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Open Office base software के बारे में। अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं और अगर आपने Information Technology सब्जेक्ट लिया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपाची ओपन ऑफिस को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पास आपको ऑप्शन दिख रहा होगा database. Database means open office base, इसे आप क्लिक कर लीजिए। और आपको बता दूं यहाँ पास Open Office base में चार इंपॉर्टेंट काम होते हैं। पहला होता है टेबल क्रिएट करना, दूसरा होता है उस पर क्वेरी चलाना, थर्ड होता है उस पर फॉर्म क्रिएट करना और लास्ट में होता है रिपोर्ट जनरेट करना। मतलब ये चार ऑप्शन जो है हमें पूरा समझना है। तो वन बाय वन पूरा समझेंगे, वीडियो को अंत तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आप ऑप्शन देख रहे हैं, तीन ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, क्रिएट अ न्यू डेटाबेस और सेकंड ऑप्शन दिखाई दे रहा है open an existing database. Create का मतलब हुआ कि अगर आप फर्स्ट टाइम डेटाबेस क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे। एक डेटाबेस के अंदर कई टेबल आप क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हर टेबल के लिए आपको एक डेटाबेस क्रिएट करना है। तो आप फर्स्ट टाइम अगर क्रिएट करना चाहते हैं तो क्रिएट अ न्यू डेटाबेस। अगर आपने कभी क्रिएट किया होगा डेटाबेस लास्ट टाइम या कल किया हो या परसों किया हो तो आप ओपन एंड एग्जिस्टिंग डेटाबेस पे क्लिक करके यहाँ से उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। लास्ट टाइम मैंने डी बी वन के नाम से बनाया था, इसलिए यहाँ पास डी बी वन करके दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पास आप लोकेशन भी देख पा रहे होंगे सी ड्राइव में यूजर के नाम से, और यहाँ से आप उसे ओपन कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन जो दिख रहा है आपका connect to an existing database. यहाँ पास बहुत सारे प्लेटफॉर्म दिए हुए हैं, अगर आप इन प्लेटफॉर्म का यूज करके आपने रिकॉर्ड बनाया है तो आप उसे भी यहाँ पास कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पास आपको कॉमन ऑप्शन दिख रहा होगा स्प्रेडशीट। स्प्रेडशीट जनरली हमारे सिस्टम में रहता ही है, हम इसे भी ओपन करके यहाँ पास कनेक्ट कर सकते हैं। कैसे करेंगे इसको देखिए, फिर मैं बताऊंगा आपको कि नया डेटाबेस कैसे क्रिएट करते हैं। ओके, एक्सेल शीट मैंने ओपन कर लिया है, यहाँ पास दो कॉलम ले लेता हूँ ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। नेम मैंने ए दे दिया, बी, सी, डी, और जैसा कि आप यहाँ पास देख रहे होंगे कि मैंने यहाँ पास कॉलम जो लिया है वो रोल नंबर लिया है और नेम लिया है। रोल नंबर में मैंने यहाँ one two three four five डाल दिया है और नेम के अंदर मैंने A B C D E डाल दिया है, ठीक है। अब इसे सेव कर लेते हैं, सीट नाम से सेव कर ले रहा हूँ डी ई ड्राइव में। यहाँ मैंने इसे सेव कर लिया, अब क्लोज कर दीजिए। अब आप फिर यहाँ कनेक्ट स्प्रेडशीट पे जाइए, देन नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ लोकेशन पूछ रहा है कि जो सीट आपने बनाया है वो किस लोकेशन पे। जैसा कि आपने देखा था कि मैंने उसे ई ड्राइव में बनाया था, तो बस ई ड्राइव को ओपन कीजिए और यहाँ पास आपको सीट दिख रहा होगा, सीट पे क्लिक कीजिए और इसे ओपन कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पास आ गया ई ड्राइव में सीट। अब इसे नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, देन फिनिश कर दीजिए। अब ये पूछ रहा है सेव करने के लिए, तो आप किसी भी लोकेशन पे इसको सेव कर सकते हैं जो डेटाबेस आप बना रहे हैं। यहाँ अभी आपने क्या किया, आपने एक्सेल सीट में जो रिकॉर्ड था, जो इन्फॉर्मेशन थी, उसको आपने अपने डेटाबेस में कनेक्ट कर लिया है। डेटाबेस में कनेक्ट करने के बाद अब अपना डेटाबेस जो है, जो आपका डेटाबेस तैयार होगा, उसे आपको सेव भी करना होगा। तो यहाँ पास वो लोकेशन आपको यहाँ पास देना है।
तो लोकेशन में ई ड्राइव का दे दे रहा हूँ, डेटाबेस का नाम डी बी टू दे देते हैं, देन सेव कर देते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे सीट वन के नाम से डेटाबेस सेव हो गया है। सीट वन क्या है? सीट वन पे मैंने रिकॉर्ड बनाया था। जैसे कि आप जानते ही Open Office Calc में बाय डिफॉल्ट तीन सीट होते हैं, sheet one, sheet two, sheet three, ठीक है। तो सीट वन जो था हमारा पहला सीट था जिसमें हमने दो कॉलम लिए थे, रोल नंबर और नेम। अब आप इसे ओपन करके देख सकते हैं। ये देखिए, जैसे ही हम इसको ओपन कर रहे हैं आपको यहाँ रिकॉर्ड दिख रहा है one two three four five और नेम है A B C D E, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि किस तरह से हम नया डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पास पहला जो ऑप्शन है जो बाय डिफॉल्ट सेट रहता है उसे ही रहने दें और फिर नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं, देन नेक्स्ट एंड फिनिश। जैसे ही हम यहाँ फिनिश करते हैं तो हमसे पूछा जाता है लोकेशन कि किस लोकेशन पे आपको डेटाबेस सेव करना है, उसका नाम क्या देना है, ठीक है। यहाँ पास हम डीबी डेटाबेस थ्री के नाम से इसको सेव कर लेते हैं ई ड्राइव में। ये हमारा डेटाबेस जो है वो क्रिएट हो गया है। यहाँ पास आप देख पा रहे होंगे D B three dot O D B, ठीक है। यहाँ पास जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि चार ऑप्शंस इंपॉर्टेंट होते हैं, टेबल को क्रिएट करना, उस पर क्वेरी चलाना, फॉर्म क्रिएट करना और रिपोर्ट तैयार करना, ठीक है। तो टेबल को क्रिएट करने के लिए यहाँ पास आपको ऑप्शन दिख रहे हैं। इससे पहले आप जान लीजिए कि यहाँ जो टूल मेनू होता है, टूल्स मेनू, टूल्स मेनू में एक ऑप्शन होता है एसक्यूएल। आप यहाँ पास कोई भी एसक्यूएल का कमांड चला सकते हैं, ठीक है। टेबल को क्रिएट करना है उसके कमांड, टेबल में वैल्यू इंसर्ट करना है उसके कमांड, हर तरह के कमांड जो है आप ये टूल्स मेनू में जाके एसक्यूएल वाला ऑप्शन ओपन करके यहाँ पास टाइप कर सकते हैं। सपोज मान लीजिए हम ये वाले ऑप्शन से टेबल क्रिएट नहीं करना चाहते, कमांड के थ्रू ही करना चाहते हैं, तो हमारे पास ये ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पास हम क्रिएट टेबल, टेबल का नाम जो भी देना है, मान लो हमें स्टूडेंट देना है, स्टूडेंट दे दिया। उसके बाद कॉलम का क्या नाम देना चाहते हैं, तो कॉलम का नाम जैसे हमने दे दिया आर ओ रोल नंबर, उसका टाइप दे दिया हमने नंबर, साइज दे दिया हमने टेन। दूसरा कॉलम ले लिया हमने नेम, उसका टाइप दे दिया वेर केयर। अगर आपने एसक्यूएल पढ़ा होगा तो इसका मतलब समझ रहे होंगे क्यों मैं यहाँ पास रोल नंबर टाइप कर रहा हूँ और नंबर टाइप कर रहा हूँ, फिर नेम, फिर वेर केयर, ठीक है। नेम के बाद जो वेर केयर होता है, वेर केयर जो होता है वो एक डेटा टाइप होता है और उसका साइज हम यहाँ ब्रैकेट में देते हैं, ब्रैकेट क्लोज। अब आपको यहाँ एग्जीक्यूट वाला जो बटन दिख रहा होगा उस पर क्लिक करना, ठीक है। जैसे ही आप एग्जीक्यूट पे क्लिक कर रहे हैं, यहाँ पास आप देख रहे होंगे रॉन्ग डेटा टाइप, ठीक है। यहाँ पास लिखा हुआ है wrong data type number is statement create table, यानी कहीं ना कहीं इसमें मिस्टेक है इसलिए टेबल क्रिएट नहीं हुआ। अगर एक करेक्ट होता तो यहाँ पर सीधे सक्सेसफुल का मैसेज आता। चेक कर लेते हैं यहाँ पास क्या मिस्टेक है।
ठीक है, यहाँ पर जैसे आपने देखा हमने क्रिएट टेबल, स्टूडेंट जो है टेबल का नाम है, रोल नंबर, उसका टाइप हमने इंट दे दिया, नेम दिया और उसका टाइप दिया वेरकेयर और साइज दिया 20। अब यहाँ पर देखिए मैसेज आ गया आपका कमांड सक्सेसफुली एग्जीक्यूटेड। अगर कोई मिस्टेक होगा तो यहाँ पर एरर आएगा, अगर कमांड सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा तो आप देखेंगे यहाँ पर सक्सेसफुल एग्जीक्यूटेड का मैसेज आ जाएगा। अब इसे क्लोज कर लीजिए, हमारा एक टेबल क्रिएट हो गया है स्टूडेंट के नाम से। बट आप यहाँ पर देख रहे होंगे यहाँ पर कोई भी टेबल आपको नहीं दिख रहा है। ठीक है, क्वेरी, फॉर्म और टेबल, टेबल्स के अंदर कोई भी टेबल नहीं दिख रहा है। ये जो एरिया होता है, जब भी आप कोई टेबल क्रिएट करेंगे तो इसी एरिया में आपको दिखाई देगा। कोई क्वेरी चलाएंगे तो जब नया क्वेरी आप बनाएंगे तो इसी एरिया में दिखेगा, फॉर्म्स भी यहीं दिखेगा और रिपोर्ट भी यहीं दिखेगा। बट अभी आप देख रहे हो कि मैंने एक टेबल क्रिएट किया बट टेबल आपको यहाँ दिखाई नहीं दे रहा है। या तो आप इसके इस, इसको लाने के दो तरीके हैं, या इसे आप क्लोज कर दीजिए या यहाँ पास एक रिफ्रेश का ऑप्शन होता है, दिख रहा होगा आपको यहाँ पास रिफ्रेश टेबल्स। ठीक है, रिफ्रेश टेबल पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ टेबल आ जाएगा। ठीक है, या तो इसको क्लोज करके दोबारा ओपन करेंगे तो भी दिखेगा, बट क्लोज करने की जरूरत नहीं है, आप सीधे व्यू में जाइए और रिफ्रेश कर दीजिए। अभी इसे ओपन करके देखते हैं, इसमें कोई रिकॉर्ड नहीं क्योंकि हमने केवल अभी टेबल क्रिएट किया है और कॉलम दिया है रोल नंबर और नेम, इसमें भी कोई रिकॉर्ड हमने इंसर्ट नहीं किया। आप चाहें तो टूल मेनू में जाके एसक्यूएल के थ्रू रिकॉर्ड इंसर्ट कर सकते हैं। इंसर्ट कमांड जो होता है इसका वो भी डाल के इसमें इंसर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पास तो ये एसक्यूएल जो ऑप्शन आपको दिख रहा है, यहाँ पास सारे कमांड आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं, जो भी ऑपरेशन आपको परफॉर्म करना है। अब हम बात करते हैं ये जो ऑप्शन दिए हैं इसके थ्रू टेबल को क्रिएट करना, क्वेरी चलाना, फॉर्म क्रिएट करना और रिपोर्ट तैयार करना। ठीक है, तो टेबल का मतलब होता है कि टेबल जहां पास हम रो और कॉलम की हेल्प से रिकॉर्ड को मेंटेन करते हैं। ठीक है, इसे हम टेबल कहते हैं। तो अब इसमें देखेंगे हम डिज़ाइन व्यू और विजार्ड व्यू। ठीक है, डिज़ाइन व्यू क्या होता है? डिज़ाइन व्यू का मतलब होता है कि आपको एक इजीली प्लेटफॉर्म मिल जाता है जहां पास मैनुअली आप हर एक चीज़ टाइप कर लेते हो। और विजार्ड का मतलब होता है, किसी भी सॉफ्टवेयर में विजार्ड का मतलब होता है कि आपको वन बाय वन सारे स्टेप्स दिए जाएंगे, आपको वहां पर टाइप कुछ नहीं करना है, केवल सेलेक्ट करते जाना है। आप सेलेक्ट करते जाएंगे और आपका काम होता जाएगा। चलिए पहले डिज़ाइन व्यू देखते हैं। डिज़ाइन व्यू पे हमने क्लिक किया, यहाँ पास देखिए पहला फील्ड दिख रहा है। ये फील्ड जो है ये कॉलम का नाम है। ठीक है, मान लीजिए कॉलम का नाम हमने यहाँ पास डाला रोल नंबर, उसका टाइप यहाँ पास बाय डिफॉल्ट टेक्स्ट ले लिया है। आप चाहे इसको नंबर करना तो इसे नंबर या इंटीजर कर दीजिए। सेकंड हमने ले लिया नेम, इसका टाइप वेरकेयर आपको यहाँ पास बाय डिफॉल्ट आ जाता है। थर्ड कॉलम हमने ले लिया फादर का नाम। फोर्थ हमने ले लिया क्लास। फिफ्थ हमने ले लिया मोबाइल नंबर।
यहाँ टाइप वेरकेयर आया है, आप यहाँ पास नंबर सेलेक्ट कर लीजिए या इंटीजर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पास आप देख रहे होंगे roll number, name, father name, class और मोबाइल नंबर मैंने कॉलम लिए हैं और इस साइड इसका टाइप दिख रहा है। बट हम जिस कॉलम पे यहाँ पास क्लिक कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड डिटेल्स नीचे आ रही है। यहाँ पास आप देख सकते हैं entry required, length, decimal places, default value, format example. ठीक है, यहाँ पास क्या दिख रहा है, इसका साइज दिख रहा है। जो रोल नंबर हमने लिया है उसका साइज कितना है, 50 है। नेम है उसका साइज 50 है, फादर नेम है उसका साइज 50 है, क्लास जो है उसका साइज जो है 50 है। ऐसे साइज यहाँ दिख रहा है और एक ऑप्शन दिख रहा है एंट्री रिक्वायर्ड। एंट्री रिक्वायर्ड का मतलब है अभी नो दिया हुआ है, नो मतलब एंट्री रिक्वायर्ड नहीं है। अगर आप इसे यस कर देते हैं इसका मतलब हुआ कि इस कॉलम में रिकॉर्ड जो है वो इंसर्ट करना मैंडेटरी हो जाएगा। अगर आप इस कॉलम में रिकॉर्ड को छोड़ेंगे तो डेटा में, डेटाबेस में जो रिकॉर्ड है वो इंसर्ट नहीं होगा। ठीक है, अगर आप चाहते हैं मैंडेटरी करना तो इसको यस कर देंगे तो उस कॉलम में रिकॉर्ड इंसर्ट करना ही पड़ेगा, कंपलसरी हो जाएगा। अगर नो करेंगे तो अगर आप चाहो तो उसको स्किप भी कर सकते हो। ठीक है, इसके बाद यहाँ पास पाँच कॉलम लिए हैं। पाँच कॉलम लेने के बाद एक इसमें प्राइमरी की जरूर ऐड कर ले। जब भी हम टेबल बनाते हैं तो एक टेबल में कम से कम एक प्राइमरी की जरूर होना चाहिए, ताकि ताकि रिकॉर्ड जो है वो डुप्लीकेट ना हो। जैसे रोल नंबर होता है, रोल नंबर को हम प्राइमरी की बना सकते हैं, या एडमिशन नंबर होता है, अगर हम एक स्टूडेंट का रिकॉर्ड मेंटेन कर रहे हैं तो प्राइमरी की बना सकते हैं। कोई भी एक कॉलम जो यूनिक हो सके उसे हम प्राइमरी की बना सकते हैं। नाम हो सकता है, एक, एक ही नाम के दो या दो से अधिक लोग हो सकते हैं, फादर नेम भी सेम हो सकते हैं, क्लास सेम हो सकता है। ठीक है, तो आप रोल नंबर या मोबाइल नंबर को भी बना सकते हैं। तो यहाँ पास मैं रोल नंबर पे राइट क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पास देखिए ऑप्शन आ रहा है प्राइमरी की। वीडियो लंबा जरूर है बट हर एक डाउट आपका यहाँ पास क्लियर हो जाएगा। पूरा वीडियो ध्यान से जरूर देखिएगा, एक बार एटलीस्ट जरूर देखिए। जब देखेंगे आप तो आपके सारे डाउट यहाँ पास क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पास मैंने पहला जो कॉलम था रोल नंबर, उस पर हमने प्राइमरी की ऐड कर लिया। अब इसको क्लोज करिए। जैसे ही हम क्लोज करेंगे तो टेबल को सेव करने का बोलेगा। यहाँ देखिए मैसेज आ गया, the table has been change, do you want to save the change, yes. यहाँ पास आप टेबल का नाम दे दीजिए। बाय डिफॉल्ट टेबल वन दिख रहा है, आप जो भी देना चाहें, मान लीजिए टीबी वन करना चाहते हैं हमने तो टीबी वन कर दिया और ओके पे क्लिक कर दिया। जैसा कि आप देख रहे हैं टीबी वन के नाम से टेबल बन गया। पहला जो टेबल बनाया था हमने यहाँ पास टूल्स मेनू में जाके एसक्यूएल के थ्रू बनाया था। दूसरा हमने create table in design view से बनाया। अब ये तीसरा टेबल हम इसके थ्रू बनाएंगे विजार्ड के थ्रू। बाय यहाँ पास आप देख रहे हैं टेबल पे क्लिक है, अब यहाँ विजार्ड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पास देखिए पहले से बहुत सारे कॉलम बने हुए आपको दिख रहे हैं। यहाँ कैटेगरीज दो दी हुई हैं, बिजनेस और दूसरा पर्सनल। आप बिजनेस पर्पज से टेबल बनाना चाहते हैं तो आपसे, आपको इससे रिलेटेड बहुत सारे कॉलम पहले से बने हुए मिल जाएंगे, आपको कुछ बनाना नहीं पड़ेगा। इसके अलावा अगर आप पर्सनल बनाना चाहते हैं तो पर्सनल पे क्लिक कर सकते हैं। मैं यहाँ पर्सनल लेके चलता हूँ। यहाँ पास क्या-क्या चीज़ें आप लेना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए अकाउंट आईडी लेना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पास आप एरो देख रहे होंगे ऐड करने को, तो जो भी चीज़ें यहाँ सेलेक्टेड फील्ड में आएंगी वो ऐड हो जाएंगी। तो यहाँ मैंने इस पर क्लिक किया, ये देखिए अकाउंट आईडी ऐड हो गया।
अकाउंट नंबर अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो अकाउंट नंबर, ठीक है। इसके अलावा इसमें और भी चीज़ें दी हुई हैं, यहाँ से भी आप देख सकते हैं। अकाउंट नंबर ऐड हो गया, अकाउंट नेम ऐड करना चाहते हैं अकाउंट नेम, डिस्क्रिप्शन ऐड करना चाहते हैं तो ये, और इसके बाद नेक्स्ट, ये देख रहे हैं आप चार कॉलम ऐड हो गए हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पास भी आप चाहे तो इस कॉलम का नाम जो है वो चेंज कर सकते हैं, जैसे अकाउंट आईडी है और दूसरा अगर आप नाम डालना चाहते हैं तो यहाँ से डाल सकते हैं। फील्ड का टाइप इंटीजर है, अगर चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। साइज जो है वो टेन है, अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आप टेबल क्रिएट करते हैं तो टेबल क्रिएट करने के लिए जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है एक बार समझ लीजिए उसको। टेबल का नाम, टेबल में कौन-कौन से कॉलम ले रहे हैं, कॉलम का नाम और उस कॉलम का टाइप। कॉलम का टाइप मतलब उस कॉलम में किस तरह की वैल्यू स्टोर होगी। और तीसरा होता है उस कॉलम का साइज, मतलब उसमें कितना मैक्सिमम वैल्यू आप स्टोर कर सकते हैं, उसकी जो कैपेसिटी होती है आपको डिसाइड करनी पड़ती है। ये जो चीजें होती हैं बहुत इंपॉर्टेंट होती है। टेबल का नाम, कॉलम का नाम, कॉलम का टाइप और उसका साइज। तो जब भी आप टेबल को क्रिएट करते हैं, चाहे वो एसक्यूएल के थ्रू क्रिएट करें, चाहे ये विजार्ड के थ्रू या डिजाइन व्यू के थ्रू, तो ये चीजें आपको सेट करना पड़ता है। देन नेक्स्ट करते हैं। यहां बस आप देख रहे हैं एक ऑप्शन आ रहा है कि use an existing field as a primary key, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया कि जब भी आप टेबल क्रिएट करें तो एक कॉलम में प्राइमरी की जरूर ऐड करें ताकि जो रिकॉर्ड हो वो डुप्लीकेट ना हो। तो यहाँ पास हमने बताया था विजार्ड के थ्रू आपको कुछ टाइप नहीं करना पड़ता है, कि वो सेलेक्ट करते जाइए और आपका टेबल जो है वो क्रिएट हो जाता है। तो यहाँ use an existing field as a primary key आपको ऑप्शन दिख रहा होगा। यहाँ पास आप एक कॉलम सेलेक्ट कर लीजिए जिसे आप प्राइमरी की सेट करना चाहते हैं, ठीक है। तो जैसे अकाउंट आईडी, आईडी यूनिक होता है तो हम इसे प्राइमरी की सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने अकाउंट आईडी जो है उसे प्राइमरी की सेट कर लिया है। नीचे देखिए एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, define primary key as a combination of several field, ठीक है। अगर आपके पास कोई एक ऐसा कॉलम नहीं है जिसे आप प्राइमरी की बना सको तो आप क्या कर सकते हो, एक से ज्यादा कॉलम के बेस पे भी प्राइमरी की बना सकते हो, ठीक है। जैसे मान के चलिए अगर हमारे पास नाम होता, आईडी नहीं होती, ठीक है, आ, नाम होता, फादर नेम होता, तो नेम और फादर नेम दो चीजों को लेके भी हम एक प्राइमरी की जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। बस आपको करना क्या होता, इस पे क्लिक करेंगे, जैसे मान लीजिए हम थर्ड वाले पे क्लिक करते हैं, ठीक है। मान लीजिए अगर हम सपोज ये माने कि अकाउंट आईडी जो है वो डुप्लीकेट है किसी का, तो अकाउंट आईडी भी ले लिया और दूसरा ले लिया हमने उसका नाम भी ले लिया। अब देखिए यहाँ पास दो चीजें हमने ले ली। अब ये दोनों के बेस पे प्राइमरी की जनरेट हो रहा है, मतलब अगर ये दोनों चीज डुप्लीकेट होगा तभी नहीं लेगा, अदरवाइज रिकॉर्ड इंसर्ट हो जाएगा, ओके।
तो यहाँ पास मैंने सेकंड वाला ऑप्शन जो है उसमें अकाउंट आईडी को प्राइमरी की सेट कर दिया, देन नेक्स्ट और फिनिश कर दीजिए। बाकी यहाँ पास एक ऑप्शन दिख रहा होगा what do you want to to name your, यहाँ पास आपको ऑप्शन दिख रहा होगा what do you want to name your table. यहाँ पास अगर आप टेबल का नाम देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। यहाँ पास टीवी थ्री में कर देता हूँ, देन यहाँ पास फिनिश। ये देखिए आपका टेबल क्रिएट हो गया टीवी थ्री के नाम से। यहाँ पास पहला जो है अकाउंट आईडी है, अकाउंट नंबर है, अकाउंट नेम है और डिस्क्रिप्शन है। ठीक है, यहाँ पास देखिए टेबल, इस पर राइट क्लिक करके आप एडिट भी कर सकते हैं। यहाँ पास एडिट का ऑप्शन है, अगर टेबल में कोई चेंज करना है तो यहाँ पास से चेंज कर सकते हैं, नया कॉलम ऐड करना है तो नया कॉलम ऐड भी कर सकते हैं। और अगर इसमें रिकॉर्ड इंसर्ट करना है तो इस पर राइट क्लिक करके ओपन का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, ओपन पे क्लिक करके यहाँ पास रिकॉर्ड इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पास रिकॉर्ड आप इंसर्ट कर लीजिए और इसे क्लोज कर लीजिए, वो सेव हो जाता है। फिर से आप क्लोज करके, सॉरी ओपन करके इसको देख लीजिए, ये जो रिकॉर्ड मैंने इंसर्ट किया था आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर टीवी वन में कोई रिकॉर्ड है क्या? टीवी वन में कोई रिकॉर्ड नहीं, कोई रिकॉर्ड मैंने इसमें इंसर्ट ही नहीं किया है। ठीक है, तो आप यहाँ पर डायरेक्टली राइट क्लिक करके ओपन करके रिकॉर्ड में जो भी इंसर्ट करना चाहते हैं इंसर्ट कर लीजिए, डिलीट करना है डिलीट कर लीजिए, रीनेम करना है रीनेम कर लीजिए। ठीक है, अगर आप रिकॉर्ड में कोई चीज़ चेंज करना है या डिलीट करना है तो यहाँ पर भी आप राइट क्लिक करके दिख रहा होगा डिलीट रो। ठीक है, यहाँ पर रो को डिलीट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका क्वेरी का ऑप्शन। तो पहले कुछ टेबल में रिकॉर्ड इंसर्ट कर लेते हैं। टेबल वन जो है उसमें कुछ रिकॉर्ड इंसर्ट कर लेते हैं। जैसे रोल नंबर किसी बच्चे का ए है, फादर नेम मान लीजिए, सॉरी रोल नंबर वन है, फादर नेम ए है, इसमें हमने फादर नेम ए दे दिया, क्लास दे दिया वन, मोबाइल नंबर मैं ऐसे ही डाल दे रहा हूँ। किसी का रोल नंबर टू है, नेम उसका बी है, ये क्लास टू का अगर बच्चा है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पास मैंने पांच रिकॉर्ड इंसर्ट कर लिए हैं। ठीक है, अब इसको आप सेव कर लीजिए, या आप सेव नहीं भी करते हैं तो भी ये सेव कर लेता है। ठीक है, अब क्या करना है हमें, अब इसके बेस पे हमें क्वेरी चलाना है। आई थिंक इतना आपको समझ में आ गया है कि टेबल हम किस तरह से क्रिएट करेंगे। कई ऑप्शंस हैं जो आपको इजी लगे आप उसको यूज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट ऑप्शन है आपका क्वेरी का। अब क्वेरी में चलते हैं। क्वेरी में भी वही चीज दिख रहा है आपको, डिजाइन व्यू दिख रहा है और विजार्ड।
तो आप डिज़ाइन व्यू के थ्रू भी बना सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख रहे होंगे। हम लोग विजार्ड के थ्रू बनाते हैं, विजार्ड जो है वो ज़्यादा ईजी होता है। एक बार इसको भी आप देख लीजिए। मान लीजिए यहाँ पास टेबल थ्री दिया हुआ है, इसको मैंने यहाँ पास ऐड कर दिया। अब इसे क्लोज कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पास account ID, account number, account name और डिस्क्रिप्शन, ठीक है, ये ऑप्शन दिख रहे हैं। आप यहाँ पास ये जो दिख रहा है ना फील्ड, इस पर आप क्लिक करेंगे और जो जो फील्ड लेने हैं, जैसे अकाउंट आईडी लेना है, अकाउंट नंबर लेना है, अकाउंट नेम लेना है और ये डिस्क्रिप्शन लेना है, ठीक है। इतना क्लिक करने के बाद यहाँ पास दिया हुआ टेबल का नाम, बस क्लिक करते जाइए, अपने आप टेबल ले लेगा। और यहाँ विजिबल मोड जो है वे ऑफ करने के लिए है और ये ऑन करने के लिए है। यहाँ पास एक टिक का निशान आपको दिख रहा होगा, देखिए रन क्वेरी F5, या तो आप कीबोर्ड से फंक्शन की जो F5 होता है उसको प्रेस कर दीजिए या इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये रिकॉर्ड शो हो रहे हैं, ठीक है। अगर इसमें से किसी को आप अनचेक कर देंगे और फिर क्लिक करेंगे तो वो कॉलम का जो रिकॉर्ड है वो हाइड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पास मैंने तीन कॉलम ले लिए हैं, अकाउंट आईडी, अकाउंट नंबर और अकाउंट नेम। लास्ट वाला जो था डिस्क्रिप्शन जो था वो हमने हटा दिया, ठीक है। इसके बाद आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये सेव करने को बोलेगा, सेव कर लीजिए। क्वेरी वन करके ही है तो छोड़ दीजिए। ये देखिए क्वेरी वन करके सेव हो गया, ठीक है। अब दूसरा जो लिख रहा है use wizard to create query, अब दूसरा विजार्ड के थ्रू क्रिएट करते हैं हम क्वेरी। यहाँ पर देखिए कौन सा टेबल लेना है ये आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। क्वेरी लेना है जो आपने भी बनाया था, या स्टूडेंट नाम का टेबल लेना है, टीवी वन लेना है या टीवी थ्री लेना है, ठीक है। मान लीजिए हमें टीवी वन लेना है, इसे क्लिक कर लीजिए। इसमें देखिए कौन कौन से कॉलम है, रोल नंबर है, सारे कॉलम चाहिए तो आप ले सकते हैं वन बाई वन, या एक ऑप्शन यहाँ पर डबल दिख रहा होगा आपको, इस पर सीधे क्लिक कीजिए तो सारे कॉलम उठ के इधर आ जाएंगे। देन नेक्स्ट, यहाँ असेंडिंग डिसेंडिंग अगर आप कुछ सेट करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं। कॉलम का हो यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। यहाँ कुछ कंडीशन देना है तो आप कंडीशन दे सकते हैं। मैं यहाँ पर डायरेक्ट फिनिश कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए सारा रिकॉर्ड जो है आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब इसे क्लोज करेंगे, ये देखिए जो सेकंड क्वेरी है ये बन के आपका आ गया है। आप इस पर क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पास नाम अगर चेंज करना चाहें तो रीनेम करके चेंज भी कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन दिख रहा है फॉर्म क्रिएट करना। फॉर्म क्रिएट करना यहाँ पास भी दो ऑप्शन है, एक डिजाइन व्यू है, दूसरा विजार्ड, ठीक है। तो डिजाइन और विजार्ड जैसे कि ऑलरेडी मैंने पहले ही बता दिया है, तो दोनों मोड में हम करके देखेंगे। सबसे इजी जो होता है वो विजार्ड होता है, ठीक है। तो पहले विजार्ड करके आपको बताते हैं, फिर डिजाइन बताते हैं। तो विजार्ड पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो फॉर्म किस पे क्रिएट होता है। फॉर्म का मतलब हुआ कि जो आपने क्वेरी चलाया है या जो टेबल क्रिएट किया उसके बेस पे आप फॉर्म क्रिएट कर सकते हो। क्वेरी में क्या होता है, आप अपने कंडीशन के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड को फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप क्वेरी के बेस पे फॉर्म तैयार करोगे तो जो क्वेरी में आपने चलाया था वो चीज़ें आपको फॉर्म में दिखेंगी। अगर आप पूरा टेबल ही सेलेक्ट कर लेते हो तो वो टेबल के सारे रिकॉर्ड फॉर्म पे दिखेंगे। फॉर्म जो होता है वो विजुअल के लिए होता है, बहुत ईजी फॉर्म में रिकॉर्ड को डिस्प्ले करने के लिए यूजफुल होता है, ठीक है, जहां पास यूजर जो हो वो इजीली रिकॉर्ड को देख सके।
तो चलिए हम टेबल ही ले लेते हैं। टेबल टीबी वन ले लिया, इस पर क्लिक किया, इसमें इतने कॉलम्स हैं, सारे कॉलम्स को इस पर क्लिक करके ले लेते हैं। Then next option, then next, यहाँ पास देखिए पीछे यहाँ पास फॉर्म दिख रहा होगा आपको और इसका फॉर्मेट है यहाँ पास अलग अलग डिज़ाइन दिए हुए हैं। आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है तो ये के लिए ये ये ये, ठीक है, जो भी लेना है आप देख सकते हैं जो बॉक्स है उसके जो लुक है वो चेंज हो रहे हैं, हेडिंग किस तरह से आ रहे हैं। मैं यहाँ पास पहला वाला ऑप्शन ले लेता हूँ। देन नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पास देखिए नो बॉर्डर, थ्री डी लुक और फ्लैट, ये अलग अलग लुक यहाँ से चेंज हो रहे हैं। ये कलर है, जो भी कलर में आप लेना चाहें वो कलर ले सकते हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पास अगर आप नाम चेंज करना चाहते हैं फॉर्म का तो दे सकते हैं, अदरवाइज फिनिश कर दीजिए इसको। ये हमारा फॉर्म जो है वो क्रिएट हो गया, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं फॉर्म के अंदर आपको यहाँ पास रिकॉर्ड दिख रहे हैं। रोल नंबर वन में जो हमने वन डाला था, नेम डाला था, फादर नेम डाला था, क्लास डाला था और उसका मोबाइल नंबर डाला था, वो दिख रहा है। इसे हम नीचे से देखिए यहाँ पास नेक्स्ट कर सकते हैं वन बाई वन, जैसे टू आ गया, three record, four record, five record, ठीक है। सिक्स में कोई रिकॉर्ड नहीं था, फाइव रिकॉर्ड हमने इंसर्ट किया था, तो ये रिकॉर्ड आपको यहाँ पास दिख रहा है, ठीक है। तो ये फॉर्म क्रिएट हो गया है। जब भी आप इस टेबल में, जो टेबल हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया है, यहाँ पर हमने टीबी वन जो टेबल सेलेक्ट किया है जिसके अंदर ये पांच रिकॉर्ड हमने इंसर्ट किए थे, जब भी आप उसमें रिकॉर्ड इंसर्ट करोगे ना, ऑटोमेटिक इस फॉर्म के ऊपर दिखेगा आपको, ठीक है। यानी अगर ये टेबल पे हमने क्लिक किया और टीबी वन के अंदर कोई भी रिकॉर्ड इंसर्ट करेंगे, कैसे इंसर्ट करेंगे, राइट क्लिक करके ओपन कर लीजिए और जो भी रिकॉर्ड इंसर्ट करना है यहाँ पास इंसर्ट कर लीजिए, ठीक है। तो जब भी आप इसमें इंसर्ट करेंगे तो इसका हमने फॉर्म तैयार किया है टीबी वन का, तो यहाँ पास आप सीधे जब भी, जब भी इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पास वो रिकॉर्ड दिखेगा आपको, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका रिपोर्ट तैयार करना। सॉरी, अभी डिज़ाइन व्यू बचा हुआ था आपका, इसको इसको भी देख लेते हैं किस तरह से इसको यूज़ करते हैं। तो create form in design view, design view पे क्लिक करना है आपको। वीडियो जरूर लंबा हो रहा है बट यहाँ पास मैं हर एक डाउट आपके क्लियर कर रहा हूँ। चारों ऑप्शन जो हैं, टेबल, क्वेरी, फॉर्म और रिपोर्ट, वो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वन बाय वन सारा चीज़ आपका क्लियर कर दूँ, ठीक है। यह आपका पेज आ गया। इसमें क्या होता है कि आपको सारा चीज़ जो है खुद सेट करना पड़ता है, ठीक है। जैसे यहाँ पास आप देख रहे होंगे एक चेक बॉक्स दिख रहा होगा, सॉरी टेक्स्ट बॉक्स हमें लेना होगा। टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पास लिया हमने, पहला टेक्स्ट बॉक्स, दूसरा टेक्स्ट बॉक्स, तीसरा, चौथा और ये पांचवा। जितने भी आप कॉलम डिस्प्ले कराना चाहते हैं उतने आप टेक्स्ट बॉक्स ले लीजिए। यहाँ पास लेबल ले लेते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, ठीक है। लेबल का राइट क्लिक करेंगे, इसकी प्रॉपर्टी ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, या इसे कंट्रोल में भी हम जाके यहाँ पास इसका नाम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अभी दिख रहा होगा लेबल फील्ड वन दिख रहा है, लेबल पे क्या लिखा हुआ है, लेबल फील्ड। इसका नाम आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। मान लीजिए हम इसका नाम डाल देते हैं रोल नंबर, ठीक है, ये रोल नंबर हमने डाल दिया, देखिए यहाँ पास रोल नंबर हो गया। और भी चीज़ें इसमें आप चेंज कर सकते हो, उसके फ़ॉन्ट टोन्ट कलर सारी चीज़ें दी हुई हैं यहाँ पास, ठीक है। तो जो भी चीज़ें आप चेंज करना चाहो यहाँ से कर सकते हो। जैसे आप देख रहे होगे फ़ॉन्ट दिख रहा होगा बाय डिफ़ॉल्ट, तो आप यहाँ इसका फ़ॉन्ट का साइज अगर बढ़ाना भी चाहते हो तो आप बढ़ा लीजिए ताकि क्लियरली विजिबल हो। या स्टाइल चेंज करना है तो यहाँ स्टाइल भी दिया हुआ है फ़ॉन्ट का, आप वो भी कर सकते हो, दिख रहा होगा आपको, ठीक है। अब इस पर क्लिक करके इसका नाम नेम कर देते हैं। इस पर क्लिक करके इसका नाम फादर नेम कर देते हैं। नेक्स्ट था आपका फादर नेम के बाद क्लास था, फिर नेक्स्ट है आपका मोबाइल नंबर, ठीक है। इतने कॉलम हमने सेट कर लिए। अब क्या करना है, जो टेक्स्ट बॉक्स आपने लिया है फाइव टेक्स्ट बॉक्स, इस पर राइट क्लिक करेंगे, ये राइट क्लिक करेंगे और ये ऑप्शन आ जाएगा आपका। राइट क्लिक करने पे ये जो कंट्रोल होता है इसी के ऑप्शंस होते हैं ये, ठीक है। यहाँ पास आप देख रहे होंगे डेटा दिख रहा है और इवेंट दिख रहा है। तो डेटा वाला जो है मतलब जो टेबल हमने बनाया है, तो इसके लिए आपको डेटाबेस जो है यहाँ पास कनेक्ट करना होगा फॉर्म में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पास कुछ दिख नहीं रहा आपको सेलेक्ट करने के लिए, पूरा ब्लैंक है, डेटा फील्ड कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो इसके लिए क्या होगा, सबसे पहले आपको उस टेबल को कनेक्ट करना होगा इस फॉर्म से, ठीक है। वो कैसे होगा, जब हम इस पर राइट क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पास फॉर्म का। फॉर्म पे हम क्लिक करेंगे और ये वाला ऑप्शन आएगा फॉर्म प्रॉपर्टीज का। फॉर्म में डेटा पे क्लिक करना है आपको, ध्यान देना है यहाँ पास चीज, ठीक है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ एक बार, आपको यहाँ पास किसी भी टेक्स्ट बॉक्स पे राइट क्लिक कीजिएगा और यहाँ पास जो फॉर्म वाला ऑप्शन दिख रहा है फॉर्म, ये फॉर्म की प्रॉपर्टी है। फॉर्म मतलब ये पीछे का जो पूरा फॉर्म है इसकी प्रॉपर्टी है, ना कि टेक्स्ट बॉक्स की प्रॉपर्टी। इस पे डेटा पे क्लिक किया हमने, डेटा पे क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पास कंटेंट का, तो कंटेंट पे आपको यहाँ पास क्लिक करना है। ये देखिए स्टूडेंट दिख रहा है अभी, बाकी कंटेंट टाइप टेबल आपको यहाँ दिख रहा है, क्वेरी दिख रहा है और एसक्यूएल कमांड दिख रहा है, ठीक है। तब टेबल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पास क्या दिख रहा है, student T B one T B three, जो जो टेबल आपने इसमें बनाया है उसका पूरा लिस्ट आपको यहाँ पास दिखेगा, ठीक है। तो जो भी टेबल आपको सेलेक्ट करना है, मान लीजिए टी बी वन सेलेक्ट करना है जिसके लिए हमने ये बनाया है, क्योंकि टी बी वन में हमने roll number, name, father name, class और मोबाइल नंबर लिया है, तो उसी टेबल को हम यहाँ पास कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, ये कनेक्ट कर लिया आपने, अब इसे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद अब इस टेक्स्ट बॉक्स पे जाएंगे, अब इसके कंट्रोल में जाएंगे। अब यहाँ पास आप देखेंगे कि जो टी बी वन हमने सेलेक्ट किया है इसके कॉलम यहाँ पास आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। जब तक आप फॉर्म से कनेक्ट नहीं करेंगे तब तक आपको यहाँ पास रिकॉर्ड नहीं दिखेंगे। तो रोल नंबर पे क्लिक किया तो ये रोल नंबर के लिए हो गया। अब इस पर क्लिक किए, अब दूसरा कॉलम नेम के लिए लिया है, तीसरा कॉलम हमने फादर नेम के लिए लिया है, फोर्थ जो है क्लास के लिए लिया है, और ये वाला जो है हमने लिया है मोबाइल नंबर के लिए, ठीक है। ये आ गया हमारा वन बाई वन। अब क्या करना है आपको, ये जो डिज़ाइन व्यू दिखता होगा आपको, इसको ऑन कर लेना है, ठीक है। जैसे ही ये ऑन हो गया, सॉरी ऑफ हो गया, तो आप देख रहे होंगे जो रिकॉर्ड थे टेबल में one A A A one one two three four five, यहाँ से उसे नेक्स्ट कर लीजिए। ये देखिए वन बाई वन ही पूरा नेक्स्ट हो रहा है ये, ठीक है। तो ये डिज़ाइन व्यू के थ्रू आप इसे बना सकते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा टफ है विजार्ड के कंपेयर में, बट यहाँ पास आप अपने अकॉर्डिंग जो है पूरी चीज़ें जो है वो सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने तो ऐसे रफली बना दिया है, आप चाहो तो इसको अच्छे से डेकोरेट करो, अच्छे से कलर दीजिए, इसका भी फॉन्ट साइज कम ज़्यादा आप कर सकते हो, ठीक है। वहीं पास क्लिक करके बता दे रहे कैसे, जैसे फिर से आप डिज़ाइन मोड पे जाओगे, इसे ऑन कर लीजिए, राइट क्लिक करेंगे, इसका जो कंट्रोल है इस पर क्लिक करके इसमें जनरल वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करके आप इसके फ़ॉन्ट के साइज को भी घटा बढ़ा सकते हो। यहाँ पास दिख रहा है आपको, फ़ॉन्ट पे क्लिक करके इसको कलर दे दीजिए, इसका साइज चेंज कर लीजिए, सारे ऑप्शंस यहाँ पास दिए हुए हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप इसे डेकोरेट नहीं कर सकते हो, अच्छा लुक दे सकते हो यहाँ पास भी, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, फॉर्म को तैयार कर सकते हैं। सेव कर लीजिए, तो ये दूसरा फॉर्म हमारा तैयार हो गया, ठीक है। अब लास्ट में आता है रिपोर्ट तैयार करना। रिपोर्ट का मतलब होता है कि अब आपका सारा काम कंप्लीट हो चुका है, अब आप उसको प्रिंट निकालना चाहते हैं, ठीक है। तो आप रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे और then use wizard to create report. Report पे जैसे ही क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखिए टेबल और क्वेरीज, जितने टेबल आपने बनाए हैं और जितने क्वेरीज बनाए हैं उसकी लिस्ट आपको यहाँ पास दिखती है। आप कोई भी सेलेक्ट कर लीजिए जिसका आप रिपोर्ट तैयार करना चाहते हैं, फिर इस बटन पे और ये सारे कॉलम्स आ गए। देन नेक्स्ट, यहाँ पास आपको दिख रहा है roll number, name, father name, class, mobile number. अगर आप चेंज करना चाहते हैं, यहाँ पास भी नाम, रोल नंबर की जगह कुछ और तरीके से रोल नंबर को दिखाना चाहते हैं, नेम की जगह कुछ और हेडिंग देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। अदरवाइज फिर यहाँ पास आप नेक्स्ट, ठीक है, ग्रुपिंग अगर करना है जरूरी नहीं है, आप इसको छोड़ दीजिए और यहाँ पास फिनिश कर दीजिए, ठीक है। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैं थोड़ा सा स्किप कर दे रहा हूँ इन चीज़ों को। बाकी आप जब फर्स्ट टाइम बनाइएगा और जब जो चीज़ें ज़रूरी होंगी वो स्टेप बाय स्टेप कीजिएगा। तो यहाँ पर देख रहे होंगे टाइटल, डेट और ये रिकॉर्ड सारा यहाँ पास जो भी टेबल में था वो सारा आपको यहाँ पास दिख रहा है। आप चाहें तो आप इसे प्रिंट कमांड की हेल्प से यहाँ से प्रिंट निकाल सकते हैं, या तो पीडीएफ क्रिएट करना है तो पीडीएफ क्रिएट कर सकते हैं। I think open office base जो था आपका सॉफ्टवेयर, इससे रिलेटेड जो डाउट थे आपके क्लियर हो गए होंगे। और यहाँ पास डेटाबेस में जो टेबल क्रिएट करना, क्वेरी क्रिएट करना, फॉर्म क्रिएट करना और रिपोर्ट क्रिएट करना, ठीक है, इससे रिलेटेड कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। धन्यवाद।